हेलो, इस वीडियो में हम bahttext text function के बारे में जानेंगे। bahttext function numbers को थाई टेक्स्ट में कन्वर्ट करता है और टेक्स्ट के लास्ट में बाट को जोड़ता है। यहाँ पे दिया गया है, जैसे ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, ये नेम है बॉबी, शशि, आलोक, चमन, अमन, ये सभी यहाँ पे नेम दिए गए हैं। अगर हम इस टेक्स्ट को bahttext function में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे ये एरर शो करेगा, क्योंकि जो bahttext function होता है वो केवल नंबर के लिए अप्लाई होता है। तो यहाँ पे हम इसको करेंगे, पहले ये चेक करेंगे कि टेक्स्ट में ये अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है bahttext. तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे is equal to, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे bahttext. ये देखो, ये लिखने पे यहाँ पे ये नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक किया, करने के बाद आगे यहाँ पे दिया गया नंबर, तो नंबर कौन सा हमने सेलेक्ट करना है, ये नंबर, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है बॉबी, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये जो है सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। ये देखो यहाँ पे ए दिया हुआ है, इसके बाद थ्री रो है, ये ए थ्री आ गया। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। ब्रैकेट को बंद करने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने पे यहाँ पे एरर शो हो जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे वैल्यू एरर यहाँ पे आ जाएगी, क्योंकि ये जो bahttext होता है ये केवल नंबर के लिए होता है, ये टेक्स्ट के लिए नहीं होता है। तो यहाँ पे ये टेक्स्ट था, इसीलिए यहाँ पे bahttext अप्लाई नहीं हुआ। ये देखो नीचे सभी के लिए करेंगे तो इसको नीचे ड्रैग किया तो सभी में ये एरर आ जाएगी। देखो सभी में ये वैल्यू एरर यहाँ पे आ गई है। इसके बाद अब हम यहाँ पे ये देखेंगे कि ये नंबर में bahttext अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये जो bahttext होता है ये नंबर में अप्लाई होता है। तो यहाँ पे नंबर कुछ भी यहाँ पे नंबर लिखेंगे, जैसे ये सपोज करो हमने यहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव ये नंबर लिखे। लिखने के बाद इन नंबर्स को हम थाई टेक्स्ट में चेंज करना चाहते हैं, तो इसको चेंज करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे। तो फार्मूला लगाने के लिए इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे bahttext ये लिखेंगे। ये देखो ये लिखने के बाद यहाँ पे bahttext ये आ जाएगा। तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये bahttext, इसके बाद ये ब्रैकेट शुरू, इसके बाद कौन सा, ये देखो आगे दिया गया नंबर, तो कौन सा नंबर हमने सेलेक्ट करना है, ये नंबर सेलेक्ट करना है। इस सेल पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा।
सी थ्री, इसके बाद बंद की ब्रैकेट। बंद करने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये जो वन हमने लिखा हुआ है ये यहाँ पे थाई लैंग्वेज में ये चेंज हो जाएगा। तो इसको देखने के लिए हम एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो वन हमने यहाँ पे लिखा हुआ है ये थाई टेक्स्ट में चेंज हो गया है। अब ये जो नीचे नंबर लिखे हुए हैं टू थ्री फोर फाइव, इनको भी हम देखेंगे कि ये थाई लैंग्वेज में चेंज हुए हैं कि नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने के बाद ये सभी यहाँ पे थाई टेक्स्ट में चेंज हो गया है। अब हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो लिखा हुआ है थाई टेक्स्ट में ये वन ही लिखा हुआ है कि कुछ और तो नहीं है। तो इसको पहले हम यहाँ पे इंग्लिश में समझेंगे, उसके बाद हिंदी में समझेंगे कि ये क्या लिखा हुआ है। तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, इन सभी को सिलेक्ट करेंगे। ये सभी सिलेक्ट किए, सिलेक्ट करने के बाद इनकी कॉपी करेंगे। ये कॉपी की, कॉपी करने के बाद इसको मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के बाद गूगल क्रोम ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे ट्रांसलेट पे जाएंगे। ट्रांसलेट पे जाने के बाद यहाँ पे जब हम इसको पेस्ट करेंगे तो पेस्ट करने पे यहाँ पे थाई लैंग्वेज अपने आप ही यहाँ पे डिटेक्ट हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे राइट क्लिक किया और ये यहाँ पे पेस्ट किया। तो ये देखो पेस्ट करने के बाद ये जितना भी यह है ये थाई लैंग्वेज में यहाँ पे आ गया है पेस्ट होके। पेस्ट होने के बाद अब हम इसको इंग्लिश में चेक करना चाहते हैं कि इंग्लिश में ये क्या लिखा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करेंगे। तो इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो थाई लैंग्वेज है यहाँ पे इंग्लिश में ये आ गया है कि one baht, two baht, three baht, four baht, five baht. तो ये सभी यहाँ पे लिखा हुआ आ गया कि ये जो लिखा हुआ है थाई टेक्स्ट में ये ये लिखा हुआ है। तो इसको हम कॉपी करेंगे। ये राइट क्लिक किया, कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पे इंग्लिश यहाँ पे कॉलम पे जाएंगे। इस कॉलम पे जाने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ये देखो पेस्ट किया। तो पेस्ट करने के बाद ये देखो ये जो लिखा हुआ है थाई टेक्स्ट में ये वन वाट है, ये अपेंड होता है साथ में, ये वाट जो है सभी के साथ ये अपेंड है। ये वन वाट, ये टू वाट, ये three watt, four watt, five watt. तो ये इंग्लिश में आ गया कि ये जो लिखा हुआ है ये इंग्लिश में ये लिखा हुआ है। इसके बाद हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये जो लिखा हुआ है थाई टेक्स्ट में, तो ये हिंदी में क्या लिखा हुआ है, एक, ये एक लिखा हुआ है, ये दो लिखा हुआ है, ये तीन लिखा हुआ है, ऐसा लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ है। तो ये हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे। तो हमने कॉपी इसको किया हुआ है ट्रांसलेट पे, यहाँ पे कॉपी किया हुआ है, कॉपी किया हुआ है। इसको हम हिंदी में देखेंगे तो यहाँ पे हिंदी पे क्लिक करेंगे। ये देखो हिंदी पे क्लिक किया, हिंदी पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये आ गया।
एक बात, दो बात, तीन बात, चार बात, पाँच बात। तो ये हिंदी में आ गया कि ये जो थाई टेक्स्ट में लिखा हुआ है ये हिंदी में ये लिखा हुआ है। इसको हम कॉपी करेंगे। ये सेलेक्ट किया सारा, सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक किया और यहाँ पे कॉपी किया। कॉपी करने के बाद एक्सेल को ओपन किया और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखो पेस्ट किया, तो पेस्ट करने के बाद ये देखो ये, ये जो लिखा हुआ है फर्स्ट में यहाँ पे वन नंबर पे ये थाई टेक्स्ट में लिखा हुआ है, ये हिंदी में एक बात है। ये जो लिखा हुआ है ये हिंदी में दो बात है, ये लिखा हुआ है ये हिंदी में तीन बात है, ये जो लिखा हुआ है ये चार बात है और ये जो लिखा हुआ है ये पांच बात है। तो इस तरह से bahttext function का यूज़ करके हम नंबर्स को थाई टेक्स्ट में चेंज कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने bahttext text function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।